अलवर के एने बिधाना शेत्र अंतरगत मुंगस का कलॉनी में कच्रा डालने को लेकर हुआ मामूली विवाद मारपीट तक पहुँच गया जिसमें लोही की डौड लगने से एक व्यक्ति खायल हो गया जिसे उचार के लिए जिलास पताल में भर्ती करवाया है जहां उसका चल रहा है पीडिति कबाल सिंग ने बताया कि पड़ोस में रहने वाली महिला पिंकी कौर आई दिन उनकी दुकान के सामने अपने घर का कूड़ा फेक जाती है जिसको पहले भी कई बार कच्रा डालने से मना किया था घटना के वक्त दुकान पर बैठी मेरी पतनी अनीता दौरा पिंकी कौर को कच्रा डालने के लिमना किया तो पिंकी कौर आक्रोशित होकर जगडने लगी और गाली गलोस देना शुरू कर दिया आवास सुनकर पिंकी कौर के परीजन आ गए और दुकान पर पतनी के हनीता के साथ जगडने लगे और दुकान का सामान फेक दिया चीक चिल्लानी की आवास सुनकर जम मैं बहार आया तो पिंकी के परीजन काउ सिंग वे उनके भतीजे मंगलू ने मेरे साथ मारपी चुरू कर दी मोगा देखकर मंगलू वे काउ सिंग ने मेरे उपर लोही की रोड से हमला कर दिया रोड लगने से मैचेत हो गया जिस पर परीजनों द्वारा मुझे अस्पताल में भरती करवाया गया महीं घटना को लेकर एनी विथाने मामला दर्च करवाया गया है चुरू कते लोगों ने आपको पर मुझे ऐसे नलल लटी बहुरू कितने लोगों आपको प्रमकलो है सुरू कर…. कुरू कहुताहनाृ का संवल का मढ़े पर जाए जाए लिजना दतता चाह जने के नाम में देखा है, जो दो पहले सी मरे बाल वाल पकड़े हैं, मैं दो पहले सी सब इसकार हैं परोशी जेखने वाले चाहिए परोशी देखने वाले चाहिए कच्रे गिवर्ब आपको नाम के?